इस वीडियो में मैं आपको उताने है आप जो है टेक्ट पॉप फाइब फॉन में आप धुस्तों टेक्स का क्लर कैसे चेंज कर सकते हैं आपके phone में जो भी app होता है तो उस app का नाम का जो text होता है जैसे होगा setting, YouTube, camera, WhatsApp तो यह जो नाम का text है इसका अगर आप color change करना चाहते हैं कैसे करेंगे चलिए मैं आपको बताता हूँ इसके लिए आपको home screen पर कहीं भी खाली जिगा उपर finger को दबा कर रखना है यहां desktop setting का option मिलगा इस पर click करना है यहां option में जाएगा text color का text color पर click करेंगे और यहां से अगर आप देखिए white select कर देंगे तो text color white हो जाएगा अगर आप यहां black select कर देंगे तो text color black हो जाएगा तो यह black color में ही दिखेगा और अगर आप और change करना चाहते है तो text color पर click करके custom पर click करेंगे तो आप यहां से जो भी text का color रखना चाहते हैं वो आप रख सकते हैं देखिए गर आपको green रखना है तो आप यहां दोस्तो green को select कर दीजिए और उसके वादे एक बार आपको यहां पर click करना है फिर देना है OK पर click कर तो फिर आपके home screen के सारे app का text का color green हो जाएगा आप देख सकते हैं दोस्तो home screen पर जो भी app है तो उसके text का color green हो गया time का भी green हो गया तो इस तरह के से आप इस text का color change कर सकते हैं वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजेगा और चैनल पे नए सब्सक्राइब कर दीजेगा